लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्टरा चनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें एक दफा का जिक्र है एक करणल साहब थे जहां यही हैं वो करणल साहब लेकिन वो तो एक गए गुजरे जमाने की बात है जब हिंदुस्तान में अंग्रेजों की हकूमत थी अंग्रेज चले गए करनल साहब ने फौज छोड़ दी लेकिन फौजदारी नहीं छोड़ी लोग अब उन्हें राय साहब कहकर बुलाते हैं राय साहब एपी रॉय एक बहुत बड़ी हवेली में रहते हैं अपनी बेहन सती देवी के साथ राय साहब का एक लड़का था नीलेश जिद्धी तो बाप ही की तरह था लेकिन शौक उनसे बिलकुल अलग थे वो संगीतकार बनना चाहता था और राय साहब ये नहीं चाहते थे उसने अपनी मर्जी से शादी कर ली सुजाता से वही हुआ जो होता आया है नीलेश और सुजाता बड़ी खरीबी की हालत में जिन्दगी से लड़ते लड़ते हार गए दोनों गुजर गए और अपने पांच बच्चों को बेसाहरा छोड़ गए रमा, अजे, विजे, मीता और संजु सत्रा साल बाद राय साहर निलेश के बच्चों को लेकर अपनी हवेली में लोटे और लिखाने पढ़ाने की कोशिश की लेकिन ये बच्चे भी अपने पिता और दादा ही की तरह जिद्दी निकले कितने ही मास्टर अखे गाये लेकिन इनोंने कैसी को ठेकने नहीं दिया कोई महीना, कोई हासता, कोई दस दिन, कोई तंगा पर छोड़ गया और कोई नहींने, ये नहीं गए ही अभी तक पढ़ाते है अँ बच्चों को liken Silence, Silence! Silence! Silence, वहे? खामश्ट! खामश्ट है, आप भी तो बोल रहे हैं! फिर बोला, फिर बोला करें होजाओ, करें होजाओ करें होजाओ मैंने के कि जो अब मार रहे है अभी तो तुमने कुछ किया ही नहीं बेटा तब यह हाल है, सोचो अगर कुछ करोगे तो हम क्या हाल कर देंगे? मैंने बहुत तारीफ सुनी है तुम लोगों की एक-एक को मा सिधा कर दिया तो कहना खड़े हो जाओ खड़े हो कुछ सिधे खड़े जाओ कुछ सिधे खड़े जाओ जो गर्भी काल लेसन याग करो जब तक मैं छोटे दोने को लेसन याद कराता हूँ, समझे? चोप J for Jack K for करना है करना? क्या? करना है क्या करना है? माइस्टर की करना है ओफ ओफ क्या करना है? करना है करना है करना है क्या करना है? कर लिया क्या? कर लिया अच्छी क्या क्या ज吉 जगूखज जगूई जग जगूई ठलाइगई पसक्तaufen मै का C desarrollo पुगई जग जगुखई Are you He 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 चरोड्या लडीन झाप SUN च scorpन करें तो नच करें Yuck! Neaai, mu slide! Mayday!.. Maydayw, Mayday jedi! Mayday! क्या हुआ मास्टर भी को पता निये उजूर साथ वो तो भूत-भूत कहके बार गए यह देखो भाया किसने किये है यह किसकी शरारत है और किसकी हो सकती है वो ही जिने सिखाने समझाने के लिए रोज नए नए मास्टर रखे जाते हैं कोई पहली बार है भाया चलो सबको बुलाओ जल्दी बार अजय, विजय, मीता, संजू, अरे जयादा ढोंग करने के जरूत नहीं है चलो हुजूर साब बुढा रहे है अच्छा रह उटो तुम्हा ऐसे नहीं उठो चलो भूट जाओ सब लोग अले उठो तुम्हा लोग देदे देदे हुजूर साब आपको बार बुला रहा है, जल्दी आओ मेरी समझ भी ये नहीं आता कि आप क्यों इनके पीछे पड़े हुए है आप पे तो कुछ कम जिद्दी नहीं है भाया नहीं पड़ते ना पड़े आपकी बला से आप जाएए सो जाएए भाया, इनकी खबर मैं लेती हूँ जल्दी जल्दी आओ, खड़े हो जाओ रमा का है? चलो, इधर आओ तुम भी असल कप्तान तो तुम ही हो, तुम्हारी मर्जी के बगर थोड़ा ही होता है कुछ सच सच बताओ किसने ये हरकत की है किसने कच्छवे के पीट पर मुंबत्ती जलाई शेराओ साफ साफ जवाब दो, कि किसकी ये हरकत है, वन्हा सारी रात यहीं खड़ा रखुनी नहीं बताती है, ठीक है, तो खड़े रहो इसी तरह, नारा है तुम यहीं खड़े रहो और देखते रहो कि इन में से कोई बैठने की कोशिश ना करे यह अच्छा, लेकर सारी रात? हाँ, सारी रात यह सब इसी तरह खड़े रहेंगे और मैं भी? हाँ, तुम भी बजमासी पोचकी और मार पले धूल बजाने वाले पर हाँ, हाँ! हाँ, हाँ! प्ली बजमासी ना कर्ड़ में भी यह अыл… झबारे लुपिक बजमासी इस खड़े दोने में वाले वाले डवल..? झारा क्गו nम होच्छा हाँ..... हुआ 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 है हुआ हुआ है मंगल पर शनी की छाया है इसलिए बुद्ध का लगन कारेशिद नहीं करता प्रन्तु राहु के घर में ब्रस्तपती का परवेश कारेश सिदा कर दिया मंगल के बाद शनी और शनी के बाद बुद्ध आप सीधे सीधे सुमवार्थ से चुरू कीजिए इसलिए पंड़ी नहीं मिलने वाली नहीं मिलने वाली क्यों इसलिए के पंड़ी ना मेरा यहाथ छोड़ेंगे ना में इंटर्विव पर जाऊंगे ना यह नौकरी मुझी मिलेगी नौकरी तुम्हारे भाग्य में नहीं बच्चा तुम्हारी हस्त रेखा सीधा वेवपार की दिशा में जाती है मंगल से बुद्ध मिलने की संभावना है तुम्हारा शुक्र जवशनी के प्रभाव से बाहर आएगा तो तुम्हें बहुत बड़ा राजपाट मिलेगा महराज जी समझे यहां देड़ दोसों की नौकरे नहीं मिलती और आप राजपाट की बात कर रहे है आप अमित का हाथ देखिए इन Wells Roland चलिए पंड़िये मेरा हाथ देखिए क्या है के अंग्रेजी कोई ना वे है। है। यह वास्ते ऐसी अट म Means चाहिए जो हम बता दे वह अंग्रेजी माँ लिख दे हैं जी? यहाँ जी पर जो हम बताएं वह यह लिखें आजी आजी जो भाई पहरे हमारे पास काम कर रहे हैं वो बहुत पुराने हो गए हैं जी पर क्या है कि अब बुठे हो गए है ठीक से देखने भी ने सके एक चिथी को तर दस बार टाइप करना पड़े हाँ जी वैसे काम दोचांग घंटे ज्यादा कोई ना है जी रोज की दस बारा चित्थिया लिखनी पड़े हैं और मीना में एक बार सारी सारी बिल टाइप करके भीजने पड़े हैं जी समझ गए ना पीराचन जी जी पीराचन जी जी बाबबगी को अंदर जागे सारा काम संझा जो जाओ जाओ इनके साथ चिले ज़ ज़ाओ अजी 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 यूल दैखो बेड़ी पीते हो? जी मैं, शुकरेगा हां, तो रूज की जो चिठी आती हैं वो इस लेफ ट्रे में रख देता हूं और जिनके जवाब नहीं देने होती वो इस राइट ट्रे में रख देता हूं कुछ नहीं, जरा काम सिस्टेमाटिक हो जाता है और जिनके जवाब देने हैं ना, उनकी कौपी वो जो फाइलें उतर रखी हूई है ना, इन में लगा देना हर साल की अलग लग फाइल है, मैंने बहुत सम्हाल कर रखी हूई है आपको किसी पिसम की तकलिफ नहीं होगी और यह अलमारी है ना, यह मैंने खुद आउडर दे कर बनाई थी सेर जी ने हमें कुछ भी नहीं कहा, बहुत अच्छे आदमी है बहुत खयाल लखा है हमारा उन्होंने आप कबसे काम कर रहें यहां? मैं? पिछले महीने पूरे 22 बरस हो गए बैसे अगर किसी चीज की जुरूरत पड़ती है तो फॉरण सेर जी से मांग रहते हैं कभी ना नहीं कहा सेर जी ने हमारे बेटे की शादी पर 500 रुपे दिये थे सेर जी ने लोने लोने दिये हैं ऐसे दिये थे मैं जीढ़री बहुत दिन नमक कर रहा है सेर जी का अब बुड़े हो गया है काम पूरा नहीं कर पाते बैटे मंख्शान भी तो होता है सेर जी गए वैसे हमने औह ऐ खुदी जीसे कहती है सेर जी निकाला नहीं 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 से ताहने हैं मेरा चश्मा नहीं है अच्छा किया लेकिन इसका फाइदा क्या हुआ नौकरी तो दोनों के हाथ से गई ना और फिर वो बुड़्डा थोड़ी बहां रहने वाला है आज नहीं तो कल तो सेट उसे निकाली देगा निकाल दे यार जी नहीं माना मैं चला है अरे हां तेरे मामा के यहां से पोस्काड आया है कुछ माकान के बारे में है और कुई नौकरी है क्या ख्याल है तेरा तेरा क्या ख्याल है मेरा ख्यान है रवी तु फिला ले नौकरी कर ले रही वो दिक्षत की बात मुझे पूरी उमीद है कि पांच-छे महीने में तुझे वो नौकरी मिल जाएगी और फिर मैं यही हूँ तुझे ख़ब कर दूँगा तु गाउं जा रहा है वहां काम भी कर लेना और वो तेरे मकान का सिंसला है उसे भी निपट लेना एक love letter और आया वो क्या कहा है सदा notice दस दिन के अंदर-अंदर किराया भिजवा दीजे वरना यह lodge खाली कर दीजे तेरी साला यह भी कोई जिन्दगी है मैं जाता हूं घर यह वहां से पैसे भीजवा दोंगा चलते चलो बेटा किसी रास्ते से कोई ने कोई रास्ता से निकलाएगा क्या हाहा हाहा मुसाफिर हूं यारो ना घर है ना थिकाना हूं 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 मुसाफिर हूं यारो ना घर है ना थिकाना मुझे चलते जाना है बस चलते जाना मुसाफिर हूं यारो ना घर है ना थिकाना मुझे चलते जाना है बस चलते जाना मुझे चलते जाना एक राह रुक गई तो और जुड़ गई मैं मुड़ा तो साथ साथ राह मुड़ गई एक राह रुक गई तो और जुड़ गई मैं मुड़ा तो साथ साथ राह मुड़ गई हवा के परों पर मेरा आशियाना मुसाफिर हुआ यारो ना घर है ना ठिकाना मुझे चलते जाना है इनने हाथ थाम कर इधर बिखा लिया रात ने इशारे से उधर बुला लिया दिनने हाथ थाम कर इधर बिखा लिया रात ने इशारे से उधर बुला लिया खुबह से शाम से मेरा दोस्ताना मुसाफिर हुँ यारो ना घर है ना ठिकाना मुझे चलते जाना है बस चलते जाना मुसाफिर हुँ यारो ना घर है ना ठिकाना मुझे चलते जाना है बस चलते जाना है बसकानम मुझेः झालते जाना क्षबड़ ने चलते जाना मुझे घर की मामा जी तो मुझे का पता था? मुझे कुछ थोड़ा ही बताते है आज का लिए? अज़ भाई, चित्थी तो लिखी थी, मगर लिखने से आई जागा मुझे क्या बताता है? चित्थी तो मैं पहले भी कई बार लिख चुना है मामा जी शहर में नोकरी की मारा मारी से फुर्सदी काह मिलती है तुने बीच में लिखा तो था किसी मोटर के कार खाने में काम कर रहा है जी हा मामी जी लेकिन कमबक ऐसी अर्ताल पड़ी की नोकरी से भी गए तो ये बुरा किया अच्छा मैं आती हूँ अर्ताल पर्ताल से क्या लेना तुमें ये राजनीती के चकर तो बाद दो किसम के लोगों को रासाते हैं एक तो वो जिनके घर खाने पीने की फिकर ना हूँ और दूसरे वो जिनके घर खाने पीने को कुछ ना हूँ अच्छा अब ये बताओ कोई दूसरा काम बना के नहीं अभी जी नहीं मामा जी लेकिन उमीद है कि छे-आट मैने तक नोकरी अच्छी कोई मिल जाएगी ठीक है जब तक ये काम भी देख लो रुपया पैसे की तरफ से फिकर की कोई बात नहीं दो चार सो पाइसो रुपय से राय साप को कोई फरक नहीं पड़ता तिरु ये कि उनके पोचे-पोचियां हैं वो पढ़ लिख जाएं चीख जाएं हाए हाए तो क्या तुमें रभी को इसलिए बुलाया है क्यों बिलल्लों के हाथ से मारा जै ले बैटा क्यों आए जयाना खबरदात गुपयली में ले गए तो ठीक नहीं होगा क्यों क्या राय साब के पोधियां इसने खतरनाग हैं अरे खतरनाग गया बेटा मरे राट्छा सायं यम्दूथ हायं यम्दूथ पता नहीं भई घर बैठे क्या-्वाइस सुनती हैं अरे मैं ठीक सुनती हूं तो माई तरह बहरी नहीं हूं क्या कहा? चांची के माने मुझे सब कुछ बताया है लेकिन उन्होंने किया क्या है? अरे क्या बताओं बेटा वहां तो दर्जनों मास्टर आय और बदल गया कोई ठीकता ही नहीं एक दिल्ली से मास्टर बुलाया था उस आतान के बचों ने उसके बिष्टर पर रात को इतना बढ़ा स्वापते अजी कोई नाप तोल के तो बात किया खरो जी साफ वहां पनी जी केंचुआ था केंचुआ था लो केंचुआ था और तुम नहीं खाते थे एक बनारत से बुलाया ओ तो रात के राता ही भाग गया बनारत नहीं बरेली का होगा अकमबग अजय का होगा भाग तो गया मामला काफी इंट्रेस्टिंग लगता है रवी बेटा देख अपनी मामी की बास सुनके अगर तेरा जी ना माने तो ना लेना काम अगर एक बार चलके राय साब से मिल तो लो क्या भरोसा अगर तुम अच्छे लगो तो अपने वेवार में साथ रख ले तुम्हारी हस्त रेखा सीधा वेवार की दिशा में जाती है तुम्हारा शुक्र जब शणी के प्रभाव से बाहर आएगा तो तुम्हें बहुत बड़ा राजपाट मिलेगा खाम खाद रगा दिया जी बच्चे को आते ही रवी क्या कम बद्माच था बच्छमन में भूल गही जब व तुम्हारी चोटी से मेंडग बांद दिया और तुम्हें तांडब नाचना थे लागा मैने पटार बड़ी सब्सके खूब की में अपरशवर। वह भुटोबे नमस्ते पंडीची जी नमस्ते नमस्ते राय साब नीचे उतर आएं जी हाँ निकल रोगी यह क्या ने मस्तर जयाए क्या ने मस्तर जयाए क्या हाँ यह जो बात पुछो फोरम जवाब देना ख़वराना नहीं बिल्कुल जूते की आवाज में हो मैं आ सकता हूं जी अंदर आईये पंदर जी यह जी रवी राइसाब मेरा बनांजा मैंने कहा था ना उदिन चिठी मिलते ही आगे प्रेट लोग कितना पड़े हो जी बी ये किया है एमें करना चाहता था क्या चाहते थे ये नहीं पूछा पढ़े कितना हो जी बी ये दात तेरे के इसने तो छूड़ते इधर लिया किस सब्जेक्ट में बी ये किया है एकनॉमिक्स में किया था क्यों किया है पूछा बिना पूछे जो आदमी कारण बताए वो अकसर छूड बोलता है ये साला तो राक्षत है होने को तोड़ता अगर गुंडे हो तो बच्चे गुंडे नहीं होते राज साब शरारती हो सकते हैं बदमाश हो सकते हैं अगर बदमाश हों तो उन्हें ठीक कर सकते हो कोशिश कर सकता है तर कर भागो गे तो नहीं मामा जी तो मुझे बताए चुके मामा जी ने ये भी बता दिया होगा कि यहां का DiSiplin करह सक्थ है यहां के काइदे कानून मान न रह सकूगे काइदे कानून तु यहां के मौलूश्पून नहीं क्यासे कह सकता हूं कि रह सकूंगा यह परीम क्या पियंगे आप लो ? चाय शर्बत ? नहीं, बस अब चलें, काम में कुछ चलो रख, पंदर जी, आप एक मिनुट है लिए भार में जाए नो कोई ऐसे, कौन करता है लो, सूथ तो सूथ, यहां तो चलनी भी बोले है मैं तो फूल के चार गुना हो गया जब राय साब ने का कि ऐसा कोई मास्टर तो आइसे पहने उन्हों ने देखा ही नहीं फॉरन दंखा पक्की कर दी, खाना, पीना, रहना, सेना खाब अलग से पहरे तो मैं घबराई जया, लेकिन रभी ने भी वह फट फट जवाब दीए कि मदा आ गया हाँ हाँ, बड़ा सुख मिल जाएगा तुमें, रभी को राक्षित बच्चों के पास भेज के अगर इसे कुछ हो गया तो पिदेख लेना उफो, तुम तो ऐसी बात कर रही हो, जैसे लाम पे भेज रहा हूं मैं इसे लाम पर नहीं तो और क्या लाम पर तुब सिपायों के हाथ में दंपूक रहती है, इसे का देकर भेज रहे हो मामी जी आप इतना घबरा क्यों दाइगे, आखिर वो बच्चे ही तो हैं, क्या कर लेंगे और फिर कोई बच्चें ते डरकर उने पराना छोड़ते ये भी तो अची बात नहीं है खेर देखते हैं, कौन ज्यादा पाजी है, वो के मैं अगर वो लग बंदर है तो मैं भी अरे, इस जूते को क्या हो गया तुमारे? अरे हाँ, ये क्या हुआ रहे? जी वो कोईला गिर गिर गया था, उतना इसा काड़र फेंग दिया तो फिर पहनने की क्या जरूरती? दूसरा ले लेकर, तुम चलो मेर साथ कल, जूते कबड़े नाय ले देते हैं तुम्हे दूसरा में सेल डालना ही पड़ा आये मासरी किसी चीज की जरूरत पड़ जाए, तो आप ये बटन दबा देना हमारी गंटी बल जाएगे, हम आजावेगे आप दिराचो, मैं उजीवर साथ को खबर करता हूँ चायनास्ते के जरूत हो तो कुछ निशे आच्छा कर तो कर दो कर दो औरहूरत हिं औरFrे जूर अभूर य कि अझए यदिस बार थैसे, ऱ देपसे, रचार हूआ, के अनैंट मैंक, कना जब्हारा कि जुह कि अberries कि बता र conception कहिए क्या चाहिए कुछ नहीं यहीं देख रहा था कि कौन कहा रहता है आंदा किसी की कमरे में आने से पहले दर्वाजा खटखटा लिया किजी यह भी कुई जहांसे की रहानी लगती है I'm sorry I'm sorry I'm sorry Master जी आपको Olay Jekya Master जी आते ही चित तो गए आत्माओं तो बराबरा कही लगी तुनी आपको ने कुछ ने Jee सब इनी कनीत वन्यों की सरारत है मैं भी जाकर बीबी जी को बोलता हूं ऐसी चमली उदेलेंगे अंतर से की नान याद आजावेगी अरे सुन-सुन किसी से कुछ कहने की ज़रूरत नहीं नहीं मास्तर जी अभी इसे कान खीच कर रखो नहीं तो मुसे मूच्छें भी उखाल के ले जामेंगे क्या गल्ती होगी मास्तर जी जबान में अड़ी भी तो नहीं दी बगवान ने पटाक से सटक जावे है नाम क्या तुमारा? मेरा नाम नारायन जी मेरे बाप का नाम बाप की ज़रूरत नहीं चलो जाओं दो बाप की क्या ज़रूरत है? बेफिज उगली यहां कितने साल से काम कर गया? जब मैं छोदा बरस का था तभी से उजूर साब की खिंदमत में हो लो मैं तो भूली गया उजूर साब ने याद कर आपको नीचे दिवान खाने मा तुम चलो मैं आता हूं जी अंदर आसकता हूं आओ बैटो तैयार हुजा बेटा वो तो बच्चे थे यह तो उनके भी बाप का बाप है खामखाई जोखली में सर दे दिया कमरा देख लिया अपना? जी ठीक है? जी हां, बहुत अच्छा किसी चीज की जुरुवत हो तो नाराइन से कह देना जी मैंने इसलिए बुलाया है कि तुम्हें एक बार तुम्हारे विद्यार्चियों से मिला दूं यहां तो कुन्बे का कुन्बा ही बिगडा हुआ है रमा कहां है? रमा कहां है? रमा सबसे बड़ी है मैट्रिक में पढ़ रही थी जब जब पढ़ाई छूट गई यह अजे पांचमी या छटी कलास में पढ़ता था स्कूल में मास्टर से लड़कर भागाया अग पढ़ाई छोड़ दी माँ बाप में से किसी ने फिर स्कूल भेजने की कोशिश नहीं की इन से छोटा विजय मुन्नी मीता नाम है इसका और वो है संजय यह लोग तो एक सिरे से गए नहीं स्कूल थोड़ा बहब पिछले एक साल में जो एक दरजन मास्टर इमें सिखा सके सिखा गए बाकी अब तुम पर है जब तक रहो जितना सिखा सको भाया यह देखा आपने यह क्या है यह कुरसी की टांग है जो मास्टर जी के कमरे में रखी वी थी इन शैतानों ने तोड़कर रख दी सुना है मास्टर जी कुरसी पर बैठा और गिर पड़े जी गिर रहा तो नहीं क्यों के बैठा ही नहीं क्यों बहाना कर रहे हैं मास्टर जी अपने माथे की तरफ देखिए, जहां चोट लगी हमाँ जखम हो गया है ये, ये तो तांगे से उतरते हुए उसकी कमानी लग गई थी सथी, तुम जाओ, और बहस न करो तुम लोग भी जाओ, अपनी कापियां और किताबें तयार रखना कल से ये नए मास्टर जी तुम्हे बढ़ाएंगे, जाओ मास्टर अच्छा तो, मैं भी चलू रहा है साब तुम्हारे मामा ने कुछ बताया तुम्हें, ये बच्चे कौन है जी आँ, बता रहे थे कि ये आपके बेटे निले श्राय के बच्चे हैं और किन हालात में लाए गई हैं, ये भी बताया उन्होंने फिर तुम्हे कुछ और बताने की जरूरत नहीं लेकिन इतना बता देना चाहता हूं कि इनकी भोली-भाली सूर्तों पर मत जाना सब के सब एक नंबर के एक पर हैं कि वास्ता पड़ेगा तो यही समझोगे कि चिडिया खर से कुछ जानवर लाकत बांदियें मैंने अपने खर में किसी में इनसान बनने के आफार नदर नहीं आते बहुत वरीबी में पले हैं जानता हूं लेकिन रहने सैने की तमीज और तैजीब खरीदनी तो नहीं पड़ती माबाप से ना मिले तो इनसान पास पड़ो से सीख लेता है लेकिन ऐसे लगता है जैसे इन बच्छों ने कुछ ना सीखने की कसम खानी हो एक ही बात अच्छी है इन बच्चों में और वो यह कि इतफात बहुत है एक को सजा दो बादी सब भूख अड़काल कर देते हैं आलांकि रमा इन सब में बढ़ी है लेकिन बला की जिद्धी जगडालू गुसा तो ऐसे जैसे हर वक नाट पे बैठा रहता हूं सद्धी को तो वह एक आँख बरदाश नहीं कर सकती और मुझे वो और मुझे वो अपने बेटे का थ्यारा समझती है समझती है कि मैंने जान भूज कर निलेश की ख़बर नहीं ली आलांकि मैंने 17 साल इंतजार किया कि शायद कभी वो एक बार रवी पता नहीं मुझे ये क्यों उम्मीद है कि तुम इन बच्चों को सुधार सकोगे आज तक किसी मास्टर ने ये नहीं किया कि इनकी तरफदारी की हो कुर्सी से गिरा हो और कह दे कि थांगे से चोट लगी है रवी इससे बड़ा और कोई ऐसान मुझ पर नहीं होगा अगर तुम इन बच्चों को इंसान बना सको राइसाब मैं अपनी पूरी कोशिच करूँगा इने पढ़ाने की समझाने की बच्चे समझदार लगते हैं जहीं लगते हैं सिर्व ये के जिद्धी हैं कहीं ये जिद अगर सही रास्ते पर आ गई तो कल इन बच्चों पर आप से ज़्यादा फखर करने वाला कोई नहीं होगा आप इन बच्चों के और चिंदा मत कीजिए इनको मुझ पर छोड़ देजिए मुझे उमीद है कि मैं इने संबाल सकूँगा तो मैं चलो अपने काम की तयारी करो कर मैं बच्रोँ रभनों को gördगयों हो जब पर आप से लुट को भुट को कर मैं मैं गिम्लR आपर required एको पर रातारी काम कि वालैं चालो गिम्लों बच्ट शीज़ मैं अफीमीद चीज़ आयारी बiniग्ना HOW कि उपन मैं रा पालो अम। और्सना को एकल हो फमीज़ अजी, क्या हुआ मास्टर जी? अरे क्या कर रहे हैं आप? जानते नहीं हसना मना, तंखा कट जाएगी? तंखा कट जाएगी? हाँ, मेरे तो हर मैने 10-15 रूप पकट जाते हैं इसलिए जब हसी आती है तो जंगल के तरफ बाग लेता हूँ पगला कहीं क्या? जब हसना हो ना, दिल खुल कर हस लेना, तंखा मैने दिया करूँगा यह कौन इतनी जोर से हंसरा था? मास्टर जी, वो तो मुझको भी हंसने को बोले, मैं तो भाग लिया ड्राइंग तो अच्छी करते हैं आप लोग, लेकिन एक चीज़ इसमें ज्यादा होगी, इसकी हमें जरूरत नहीं पड़ेगा अच्छा तो अपनी अपनी कापियों और किताबें फूंगे आपके पाप अपनी अपनी कापियों किताबें बंक कर देशे, नहीं पढ़ाएंगे और आप लोग पढ़ेंगे, हम लोग बैच कर गप्पे मारेंगे, क्यों होगी जी जूट बोलता है, पाट में पढ़ाएंगा रे अच्छा जबिये, पहले हम सब के नाम याद कर ले आपका नाम अजय, आपका विजय, आपका मीता, और आपका संजय, है न, ठीक बताया आपने क्यों, जवाब दीजिए वो तो बुद्दे ने पताया था आपको छी छी मेताची, ऐसे नहीं बुलाते होने बुद्दा तो है, उसके मूचे भी सफेद है छी छी संजय बाबा, जानते हैं वो आपके क्या लगते हैं, बताईए वो आपके क्या लगते हैं अजय, आप जानते हैं वो कौन है हमारे बाप का बाप है ठीक बिलकुल थे विजय, आप अपने बाप को बाप कह कर बलाते थे नहीं, बाबुजी और आपके बाबुजी अपने बाप को क्या कह कर बुलाते होंगे? बाबुजी यानि आपके बाबुजी के बाबुजी आपके क्या लगे? दादाजी, हाँ? अब अगर दोनों की तस्वीर आपके सामने लगती जाएं तो आप कैसे बताएंगे कि कौन सी तस्विर किस की है एक बाबुजी की शाबाज और दूसरी उनके बाप की आप लोगों को गर्मी नहीं लगती है पंखा नहीं चलाया प्रदनारों कि अधी बाबुजी की अधी तरुमा थाबुजी की अधी तरुमा था गजिए लुज़िक ऑद्सके बाद जाना लौन्च के बाद नौ पजीट टिनर मर गए नौ मच गए प्राव कर दोल्ग कर्द ऌर चको प्राष हो आग mi प्रॉट और यह जगलाओ कर दो अब तो अब avoid आग कर्दीर यह जग कर दो दोलाओ कर दोलाओ तो प्रॉब लुट कर दियर अन्र धुब धन्यों जो आगाँ बुदे आमनेंग बुदे आमनेंग बुदे आमनेंग अरबडी जाड़ा क्या हुआ? तुम्हे क्या हुआ? जी मुझे जा मुदो कराओ मतलब क्या अपका? आइने नहीं है तुम्हारे कमरे में नहीं मास्तर जी अभी इसे कान खीज कर रखो नहीं तो मुझे मूच्छें भी उखाल के ले जामेंगा खेरियद इसी में है बेटा खोदी मुझे नहीं तो जाएंगी किसी से अब खड़े सोच किया रहे हो? जी जी कुछ नहीं सेकंड ट्रैक सुन रहा था सेकंड ट्रैक? इडियट बच्चों ने काम कर दिया ये तो गताम मुखा दू किस ने किया ये? नहीं बताते हैं जल्दी बताओ औरना एक एक की चमड़ी उधेड़ कर रख दूँगी हम देखती हूँ संजू खड़े हो जाओ बताओ किस ने किया? जल्दी बताओ किस ने किया? छोड़ दीजी उसे इतना सब अच्चे ऐसी शरारत नहीं कर सकता तो फिर किस ने की ये शरारत? मैने मुझे सजा दीजी सभी इसके साथ तुम क्यों बेशरम हो रही हो? जाब चली जाओ दफाओ जाओ यहां से कोई खाना वाना नहीं मिलेगा भूकी रहोगी तो अकल ठीकाने आ जाईगी और मुगी यह खाना का तो यह यह जाईगभागी वह भूपआ वो आजागी प्रूव खाना कल अजादा पादा पादा बादा पादा दता जादा बखताए नहीं तरह दो दो बखागा है जी मास्तरजी अन्दराव ये यह पे किसने रखिये? जी हमने रख्की तुमने? क्यों? बड़ी वीवी जी ने खाथा यह ले जाकर बने देदो और कहो कि मैं बच्चों मुछ्षडी से नहीं बढ़ा था जाओ जी जाओ संजो, इधर आओ इधर आओ बिटे इधर उदर क्या देख रहे हो? हम उला रहे हैं आईए इधर अपने किताब लेकर आईए आगे तब लाओ अरे यह क्या? शुरु के उपने कहा है? भार लिया था इसलिए भार दी? हाँ बाकी पड़ोगे या नहीं? नहीं अच्छी बात है जब तुम्हारा दिल करेगा तब पड़ाएंगे अब जाकर बैठ जाओ जाकर बैठ जाओ जाकर बैठ जाओ यह क्या? मा रोगे नहीं मास्टर जी आपने ये छड़ी मेरे पास क्यों भेज दी? सुना था आपकी है इसलिए है तो मेरी लेकिन मैंने क्लास्रूम में क्यों रख़ाई थी शायद आप नहीं जानते जी मैं जानता हूँ ओ तो इसका मतलब है जी हाँ इसका मतलब है कि बच्चों को पढ़ाने की जिम्मेदारी मेरी है आपकी नहीं मैं चाहता हूँ आप मेरे कामें दखनाते आप क्या चाहते हैं और क्या नहीं चाहते मुझे नहीं सुना मैंने ये छड़ी इस क्लास में रखवाई थी और ये यहीं रहेगी इसी क्लास में सती देवी बड़ी लिखी आप जरूर है लेकिन तमीज तहजीब सिंखने के आपको भी उतनी ही जरूरत है जितनी के मास्टर जी जी यहां क्लास में मास्टर के होते बड़ा रिजादत अंदर आना बत्तमीज ही कहलाती है अजिर जो टीचे से वो क्या पढ़ाय करती थे आपको जॉग्रफी जॉग्रफी में क्या पढ़ाती긴 हाँ जॉग्रफी में क्या पढ़ातीannie ये कौन घा रहा है संजी बाबा, आप क्या खा रहे हैं, हमें नहीं देंगे, अच्छा दिखा दो दीजी आप क्या खा रहे है, तुमने टोस क्यो फेंगा इसका, ये नहीं खाएगा, कोई कुछ निखाएगा जब तक दीदी खाना निखाएगे, आपकी दीदी ने कल से कुछ नहीं खाया, मैंने दीदी खाया, गबरा नहीं बठे, अब हम सब एक साथ खाएगे, दीदी, दीदी भी खाएगे, दीदी नहीं खाएगे, वो नहीं खाएगे, तो मैं भी नहीं खाऊंगा, मैं भी आप लोगों के साथ भुगर ताल कर दोगा, ठीक है, आप लोग पड़ो, मैं भी आया है, मैं कमीन, आप, आ गये, तुम भी क्लास छोड़ कर, बच्चों की शिकायत करने, बच्चों की शिकायत नहीं राई साब, आपकी शिकायत करने आया हूँ, आप ही के पास, मेरा ख्याल है के, इन बच्चों को टीचर की शरूरत नहीं, आप ने मुझे खाम खाब ला लिया, मतलब? मतलब ये के इन बच्चों को पढ़ाय लिखाय की शरूरत नहीं, इनको प्यार और हमदर्दी की शरूरत है, जो ना आप दे सकते हैं, और ना सतीदेवी, प्यार अगर दवा की तरह खोल कर पिलाया जा सकता, तो मैं वो भी कर देता हूं, लेकिन मुश्किल तो यह है कि प्यार की कोई गोलिया नहीं मिलती, जो खिला दूए इन बच्चों को, उन जोबनों से उठाकर उन्हें यहां ले आया, हर तरह की सहूलत है, हर तरह का आराम देने की कोशिश की, अच्छ सहुलियत है, सिर्फ आराम है, जो किसी भी मरीज को किसी भी अस्पताल से मिल सकता है, आपने इन बच्चों को नर्स के तिमारदारे दी है, मा की मंता नहीं, जरूरत की दवा तो आप इने दे रहे हैं, लेकिन बिना जरूरत का प्यार तो सिर्फ माबाप ही दे सकते हैं, उ इस वज़े से बच्चों ने भी खाना ने खाया, वो केस हो गए, क्या आपने एक बार भी कोईशिश की उने मनाने की, कई बार की है रवी, मैं जानता हूँ जो माबाप सजा देते हैं, वो लाड़ भी करते हैं, लेकिन इन बच्चों की जिद और बत्तमीजी, तुम्हे इसी कौन? आप? मैं अंदर आ सकता हूँ. आएए. बचिए. मैं आप से कुछ पूछने आया हूँ. कहीं? आप जानती हैं, मुझे यहां क्यों बुलाया गया है? जी हाँ. हम सब चुडिया घर से आया है न, इसलिए आपको बुलाया गया है, ताकि जानवरों को महल में रहने के तरीके सिखा दे. तुम गुसे में उरमा, इसलिए तुम नहीं. मुझ से आप कहकर बात कीजिए. मैं आप से मास्टर आये हैं, लेकिन सब भागे, यहां यू कही है भगा दिये गए? अगर आप मेरे लिए भी यही सोचती हैं, तो बता दीजिए ताकि, ताकि मैं खुद ही चला जाओ. ना मैंने आपको बुलाया था, ना जाने के लिए कहूंगी. यह सवाल आप राय साब से आप से पूछने इसलिए आया था कि जिन बच्चों के लिए मुझे यहां बुलाया गया है, उनकी जिम्मेदारी राय साब से ज़्याद आप पर है, सिखने सिखाने की तो यहां किसी को ज़रूरत नहीं, जगड़ा खानदान का बच्चों की तालिम करने है, मैं तो जा रह यहां रहे हैं, राय साब ने अपनी जिद में अपने बेटे को खूदिया था, अगर आपकी जिद में बच्चों में से किसी को कुछ हो गया, तो उसकी जिम्मेबार आप होंगी, राय साब ने, इतनी सारी नसियते आप मेरे लिए क्यों लेकर आए हैं, इसलिए कि आप बड़ी हो जाएंगी, आप उनसे कहीं छोड़ी सावित होंगी, कहीं ज्यादा पत्थर देल। मैं तो आज रात ही राज सबसे बात करके यहां से चला जाओंगा। लेकिन आएंदा अगर कोई मास्टर यहां आये तो उसे भगाने की बजाए अपना दोस्त बनाईए। और इतने दिन तक सब रखीजी जब तक यह बच्चे पढ़ लेकर किसी होस्टल में जाने के काबिल नहीं हो जाते। वरना वरना इन बच्चों का क्या होगा आप खुदी सोच लेजी। पुदी सोच ले जाए। हुआ है खाय है? आप आखे चले गए क्यों? जीजी ने कहा है जिखना क्या कर रहे हो मास्तर जी काला जाते पकड़ गए तो मारे गावगए ये तो आदाती मढद डालवा क्यों? गाना गाने में क्या रखे? वह वह तो असली जला पसाद की इसले मैं आपसे कहता हूँ गाना गाने की च्छ तो जंगल के तरफ निकल जाखरू जंगल में? गाना गाने? क्यों? आप भी जादा दिन टिकते नगर ने आते हो सारी बुरी आपते डाल लखी कभी गाना गाने लगते हो कभी अशने लगते हो अजया अए, सुन, सुन इतला इतला बैट बैट अच्छे यह बता कि राय सब गाने से इतना चड़ते है लो आप दी क्या बात करता हूं भी आपने सुना नि साप का काटा रसी से भी डरे संगित में ऐसा कॉनसा जहर जुराय सब डरते हैं उनकी जिंदगी के लिए तो जहरी बन गया निलेश के लिए कह रहे हो न क्या वो बहुत अच्छा गाते थे अच्छा अजी लाजबाप बोलो मास्तर जी लाजबाप वो अपने दिवान जी है न दिवान जी वो तो कहते थे एक बार रेडियो पे भी सुना था उन्होंने हाँ पर एक बात है मास्तर जी ये गाना बजाना भी सादू सन्यासियों जैसा काम है 24 गंटे उस ही में त्यान लगा रहता था था छोटे बापो का हाँ हाँ तलके तलके भोर के समय जब वो गाते थे तो सच मानो आप ऐसा लगता था मंदर की देवी को जगा रहे है मुझे तो उनके गाले से धूप की सुगन्द आया करते थी वो बाहर मोलसरी का पेड़ है पगीचे में हाँ कभी उसके नीचे बैठके गाते थे कभी छक्पे गाते थे और घंटों खो जाते थे मितवाए आया आया मितवाए मितवाए बोले मीठे बैठ मितवाए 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 बोले मीठे बैठ सामरे कजराए ने ओ सामरे कजराए ने मितवाए मितवाए बोले मीठे बैठ क्यासा है आज भी तरसे हो बर्सों सावन बर्से प्यासाए आज भी तरसे आए हाथे तू? कबसे खड़ाए या? बहुत देर से खड़ाए चोटे बाबू ने बुपाने बाओ जी जागे? कब के? वो तो आपको तस बजे तयार होने को बोला क्यों? वो चोदरी साथ किया जाना है कि नी? वो जो उस दिन आय थे लड़की के साथ मुझे दाश है मैं वान जाकर क्या करूंगा? लो आपके खादर तो सब आना जाना हो रहा काय का आना जाना हो रहा ने ने चोटे बाबू बड़े मालदार लोग है होंगे कौन सा मुझे दे रहे है पर एक बात कहूं चोटे बाबू लड़की हमको बहुत अच्छी लगी थे एक काम कर लो जे तु भी उससे शादी कर ले मैं कर और ढूंदता है मजाक कर तो ने ने चोटे बाबू उजूर साब से कहके आप बात पक्की कर लो ने मजाक ने कर लो आप छोड़ नारायन कौन फसता है शादी के तंटे में यह ले अज भी तर से ओ बरसों सागन बरसे चलके तेरे ने प्रूम बाबुजी बाबुजी पता है आज पहली बार मैं अपने उस्ताज्ची के साथ कॉन्फियों कावन सुभा नारायन ने तुम्हे कुछ नहीं बताया नारायन न З? उसने कहा नहीं तुम्हें के दस बजे तवयार रहना तुम्हें मेरे साथ 14 साप के यहां जाना है लेकिन बाओ जी आज तु मुझे शहर जाना है साड़े 11 की गाड़ी है इसलिए कि तुम्हें शहर जाकर गाना गाना है जी हाँ तुम्हारा गाना गाना 14 साप के यहां जाने से ज़्यादा जरूरी है लेकिन बाओ जी नीलू हमारे खानदान में इतना बेतुक और बेमानी जवाब किसी पेटे ने नहीं दिया अपने बाप को तुम मेरे साथ इसलिए नहीं चल सकते कि तुम्हें तुम्हें गाना गाना है जी गाना मतलब म्यूजिक कॉन्फरेंस है तिक टेम बिक चुकी है और उसके तुम्हें पैसे मिलेंगे है ना कितने पैसे मिलेंगे इतने पैसे मिलेंगे जिनसे तुम अपने बाप का कफन खरीच सको बाप जी तुम्हें इसलिए होस्टल बेजा था कि पढ़ लिक्टर का वालों का पेशा इक्तियार करो इस हवेली को कोठा बना दो तुम्हारे ये सास देखकर मैं समझा था कि तुम में रईसों का शौक जाग उठा है मुझे नहीं मालूम था कि तुम गा कर रोजी कमाना चाहते हो जिस जगा एक बाई जी को बिठा कर गाना सुना जाता है उस जगा बैट कर अब तुम का आओगे आप घलत समझ रहे हैं बाप जी कुस्तार शिवनाची हिंदृस्तान के बहुत बड़े कभई है मैं चौदरी साप के यहां जा रहा हूँ शैद तुम नहीं जानते कि उनकी बेटी से तुमारी शादी की बाची चल रही है आदे गंटे के अंदर गाड़ी लेकर चौदरी साप के यहां पहुंच जाओ समझे नारायन जिद्धी तो बिलकुल बाप की तरह थे ना नगय चौदरी साप के यहां एक चिठ्थी लिखकर आमको दे दी और सहर चले गए पहली बार देखा मास्तर जी बाप का दिल तूट गया अच्छा नगरा छोटे बाप उने बुजूर साब रोज खाने की मेच पर इकल्ले बैठते थे और इकल्ले ही उठ जाया कबते थे चोटे बाबु ने एक साल और पढ़ाई की सहर में और एक दिन जब वापस आये तो किते रहो बैटी आपकी बहु बाबु जी सुजाता है शहर में अचानक एक ऐसी घटना हो गई कि शारी करके आना पड़ा परे तो हमें सोचा था कि आपको वहां बुला लेंगे या हम यहां आकर शारी कर लेंगे लेकिन लेकिन क्या दरता था कही मैंने बहु को ना अपनाया तो यही ना अरे पगले बाब की खुशी वही होती है जहां बेटा खुश हो तुम्हारी मा तो नहीं है बेटी जो बहु के स्वागत की रसमें पूरी करती है हाँ अगर हमें मालूम होता तो हम दर्वाजे पर शैनाई जरूर बजवाते हैं लेकिन क्या करे तुम लोगों ने हमें शरीकी नहीं किया जाओ बेटा बहु को उपर ले जाओ नौ बज गया है बाब जी को अभी तक पता नहीं मेरे पेदा होने के बाद अच पहली बार बाओ जी लेट हों मतलब पहले हुए होंगे मुझे तो नहीं मालूँ वार्ना वो तो इतने पंक्चिल है कि आओ उनोन अपनी घड़ी को चावी देनी शुरू की और वान आओ बजले चावी पहले से पहले जाओ अवर्ना अच चावी तो नहीं है तो पहलें आप लोग खाना खाली जी घड़ी दीवान खाने में बुलाया है घड़ी अगर उनकी तविए ठीक नहीं तो अपने कमरे में क्यों नहीं पतानित आप कुछ बोले नहीं सुनिये कहीं बाबुजी मेरे वज़े से तू नाराज नहीं है नहीं वो नाराज होंगे तो तुम्हारे वज़े से नहीं मेरे वज़े से बाबुजी आपने लेश खाना खालिया? जी हाँ बाबुने? जी हाँ उसने भी खालिया सुना आपकी तबे ठीक नहीं नहीं ऐसी तो कोई बात नहीं अस्ते फीलिंग आप बढ़ू आम वेरी सॉरी बाबुजी मैंने ये शादी आपकी रजामंदी ले बगाएर इस तरह कर लिया इसलिए आप नहीं बेटा तुम्हारी शादी तुम्हारी मर्जी सही होना चाहिए थी सुखो गए जिए अच्छा हुआ सुजाता को मैं काफी अर्से से जानता हूं बाबुजी वो मेरे उस्ताजी की बेटी है उस्ताजी अचानक गुजर गए इसलिए मुझे इतना वक्त नहीं मिला कि मैं आपको ख़ब कर सकूँ अलकि मैं चाहता यही था कि यह शादी आपके आशिरवाद लेकर करूँ हर आदमे को यह हक है बेटा कि वो अपनी जिन्दगी अपनी तरह बनाए और उसे अपनी ही तरह जिये जैसा कि मैंने किया कभी किसी की उंगली पकड़कर नहीं चला मैं खुश हूँ मेरा बेटा आज इतना बड़ा हो गया है कि उसे अब मेरी उंगली पकड़कर चलने की जरूरत नहीं अपना एक घर बनाओ जहां अपनी तरह रह सको जैसे कि मैंने अपना घर बनाया है जहां मैं अपनी तरह रहता हूं इसमें दूसरे की मर्जी मैं नहीं चलने लेता हूं हाँ बाप और बेटे के दरमयान कुछ फर्ज होते हैं तो तुम भी निभाते रहोगे और यह भी निभाता रहूंगा यह पचास हजार रुपए मैंने तुम्हारे लिए निकाले इने ले जाओ और अपनी जिन्दगी शुरू करो अपनी तरह जहां मेरा कोई दखल नहीं होगा कमी मैसूस हो तो अनुमारी कुली है जितना और चाहे ले जाओ बससे पोचिने की देखले वही आखडी मुलाकात थी बाब बेटे की उसके बाद दोनों एक दूसरे से कभी नहीं मिले और ना यह एक दूसरे की ख़वर ली सतरा साल गुजर गये मास्तर जी और फिर एक दिन की बात है जब हुजूर साब सहर से लोटे थे तो उनकी चिठियों में एक चिठी छोटे बाबु की भी थी जिन पैरों से आये उन्हीं पैरों से वापस लोट गये और फिर जब तीन दिन बाद आये तो सब बच्चों को साथ लेकर आये पर क्या बताओ मास्तर जी कैसी गरीबी की हालत में आये थे बच्चे पर हुजूर साब ने सब का बहुत ख्याल किया लेकिन रमादीदी है ना उनका गुस्सा भी खानदानी है अपने दादाजी से भी जया था एक दिन रात को सब बच्चों को साथ लेकर घर छोड के जा रहे थी लेकिन हुजूर साब ने सब को जवर्दस्ती पकड़कर वापस बुला लिया सती देवी को सहर से बुला लिया और सब का घर से निकलना बन कोई भाटक के बाहर नी जा सकता तब से इस घर में गाना संगीत सब मना है छोटे बाबू के कमरे पे ताड़ा लगा दिया कोई अंदर नी जा सकता लेकिन ये बच्चे भी ऐसी आफ़त है मास्तर जी कि जितनी सक्ती बरतो वो ने सुदर है कितने ही मास्तर आके चले गए वो पिछली बार एक मास्तर आया था वो तो रात की रात मैं लूंगी मही भाग लिया कपड लत्य भी छोड़ गया अब मैं ही वो कपड़े पह नान मेरे कपड़े तो तुम्हें मिलने से रहे अगर मैं गया भी तो अपने कपड़े साथ लेकर जाओंगा आपकी तो बात ही और है मास्तर जी क्यों भई मेरी बात और क्यों है आपके कपड़े तो आपके मामा जी के पास पहुचा देंगे अब चलो मास्तर जी बहुत बेर हो गई तड़के तड़के उपना कल सुबह उजूद साब सहर जा रहे है शहर? क्यों? वो अपने बिजनेस ब्यापार के लिए अक्सर जाया करते है सती देवी भी जा रहे है वो क्यों जा रही है? उनका तो घरी वही है अपना घरबार समालेंगी अब मचलन साब तुम समझ सकते हो कितने बड़ी जिम्मेदारी मैं तुम पर छोड़ता जा रहा हूं जी हां राय साब मैं समझ रहा हूं आप की सम्त्यान में छोड़कर जा रहे हैं मुझे उमीद है आप कुमाईस ही नहीं होगी मुझे भी यही उमीद है कि वापस आकर तुम से जरूर मुलाकात होगी यह न सुनू के तुम भी भाग गये और हां अगर किसी चीज की जरूरत हो तो मैंने दिवान जी से कह दिया है तुम्हें किसी बात की तकलीफ नहीं होगी जो चाहोगे वो मिल जाएगा अच्छा को मैं चलता हूँ मेरी क्लास कवा था नहीं निवान जी समान गाड़ी में रखवादी जी अच्छा फोलो सकते मास्टर जी आहिए दिवान जी क्या बात है आज क्लास नहीं है बच्चों की जी नहीं आज मैंने बच्चों को छुट्टी देती है राय साहब के जाते ही दिवान जी यह मैंने कुछ किताबे लिग दी है मंगवाती जी साथ में केरमबटका सेट भी और कुछ क्रिकेट के सामान आप क्या कह रहे हैं मास्टर जी जो मैं कह रहा हूँ वो मैंने लिग दिया है लेकिन राय साहब आएंगे तो आप आप उने यह कागज दिखा दीजग और कहिएगा यह सामान मैंने मुंगाए था मेरी तो कुछ सामज में नहीं आए रहा आप क्या कर रहे हैं कुछ भी तो नहीं कर रहा देवान जी आप कल सुबह तक यह सामान मुंगा दीजी जी मास्टर जी आप वो रेजगारी कहा है मास्टर जी अगर वो आजाते यहां पर तो ममर गया हो तो उनसे छुपकर कमरा साफ करना पड़े छुपकर? किसका कमरा है? छुटे बाबु का? निलेश का? जी खोल तो रहे हैं मास्टर जी वो आगया तो बड़ी मुश्कल हो जाएग ठुटे मुश्कल हो जी वो झाल पर यहां जनसा जी वो झौटे जी वो झाल किसका जी वो प्ड़ साफ मुश्कल हो तो कर दो आपके हैं कर दो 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 पर कर दो झूज तूडसा कर दो को जो चूब रजला जो राल सबर्निदा कर दो रहादी जो जब जड़ कई आला जवादी, इस अ बड़ कर दो, भा उन्यूंत रूब हो कर दो कर दो आप अप लोग कर आए आप तो बहुत अछी सितार बजाती है अच्छा तो अपनी दिदी सिखाई न कहा हमें भी सितार सुनाए है पहली बार इस घर में साज की आवाज सुनिया आपको डर नहीं लगता। दादा जी से बुढ़ता है ने बुढ़ता नहीं दादा जी कितनी बार सिखाया तुम लोगों को ए रामे संजू गाली कहा से सिखी जौकिदार से आप लग क्लास चोड़ कहा ज़े ले गए थे उने क्लास में नहीं गया आज यह लोग पढ़ने नहीं आए दादाजी बार गयते हैं इसलिए हम लोग खेलने चले गए तो हमें बताये क्यों नहीं कि आप खेलने जा रहे हैं क्या खेलने गए थे? घिली डंडा घिली डंडा? घर में? कोई शिशा विशा तूट जाता तो? एक तो तूट पे गया आपकी खिड़की का बुरी बात गिली डंडा खेलना हो तो बाहर जाकर खेलना चाहिए बाहर जाने कौन देता है? चलिए हम लेकर चलते हैं आप बाहर लेकर जाएंगे? जरूर लेकर जाएंगे क्यों ने? अगर नहीं चलोंगे तो देखना चलो चलो ना दीदी नहीं, तुम लोग जाए नहीं, ऐसे कोई नहीं जाएगा, जाएंगे तुम सब साथ में जाएगे सारे के सारे गामा को लेकर गाते चले पापा नहीं है धानी सी दीदी, दीदी के साथ है सारे सारे के सारे गामा को लेकर गाते चले तुम भी गाओ ऐसे नहीं बोलो में गाओ सारे के सारे गमा को लेकर गाते चले पापा नहीं रहतारी सी दीदी दीदी के साथ है सारे सारे के सारे गमा को लेकर गाते चले सा से निकले रोज सवेरा दूर करे अंधियारा रे से रे शमी किरनों ने खुब किया उजियारा सा से निकले रोज सवेरा दूर करे अंधियारा रे से रे शमी किरनों ने खुब किया उजियारा सूरज की रोशन किरनों पे सारे गाते चले पापा नहीं है धानी सी दीदी दीदी के साथ है सारे ला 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 आप जानती हैं हम क्या गा रहे हैं मैं इता भी नहीं समझूंगी आप इने सरगम सिखा रहे थे आपको तो नहीं सिखा रहा हूँ आपने तो अपने बाबुजी से सिखा होगा हाँ तो कहा तक पहुंचे थे हम पंचम तर कैसे काई ना सा सरग गमपा पमग समपा पमरे मांग सा सरग गमपा पमग समपा मरे कसा गासे गुनगुन करता है घूमे क्यारी-क्यारी मांसे मीथे बोलों में पासे एक पुजारी गासे गुम गुम करता है घुम में क्यारी क्यारी मास मीते बोलों में पास एक पुजारी भवरे के जैसे फूलों पे सारे गाते चले पापा नहीं है धानी सी दीदी दीदी के साथ है सारे धा मा धा पा गा पा धा से धूप सुनहरी है ये नी नशीली लागे सरगम हो गई पूरी अब क्या होगा आगे सारे गजम पाप मग मपधधप मपधनी सापा सरगम के साथी सरगम की धुन पर गाते चले पापा नहीं है धानी सी दीदी दीदी के साथ है सारे सारे के सारे गामा तुले कर गाते चले अच्छा खाता रह तो इमें खाते थी इनना या अच्छा उक्चर भाया है अंग्रेय को चले गए मेज कुछी छोड़ गए तुमारे लिए अरे शुकर करो हमें छोड़ गा तुमारे लिए और जो ले जाते मिलाए तुम देखा करती रहा बैट करती पता नहीं कौन आ गया पहरो आ रही हो अरे नापी मामी को भूल गया क्या आ नहीं तका इतने दिन आज अपने सुपल को लेकर आ गया अरे तुम सब अरे रमा आओ आओ अरे भाई यह आओ अरे भाई यह आओ अरे भाई बिटा आज बताओ तो हम दोनों की शकल में क्या-क्या मिलता है भाई दोनों के सपेश है आपके दोवाई भी नहीं इस सटार कुन बजाता था अरे कांचर सुनाई नहीं पड़्ता सितार क्या बजाएंगे अबजाएकन बजाता था हूँ यह मैं यहां पहले रहता है आई रभी इन बच्चों से खाने का बंदबस तो करो विचारे भूखे होंगे नहीं खाना तुम खा क्या है कहां था अब भूख तो लगी है जाँ बनाओ अब हाँ आपको कैसे मालों हुआ खाना बनाना है लेकिन आपको कैसे मालूम हुआ वो भाहर गए है वो तो इन बच्चों को देख गिए था कि राइस साफ बाहर गए है मैं तो कहता हूँ मामा जी आप लोग खाम खाएं बच्चों को बदनाम करते हैं लो मैं कहां बदनाम करता था वो तो तुम्हारी मामी उनके खिलाफ रहती थी अर वक्त इतने प्यारे बच्चे हैं के बहुत प्यारे बच्चे हैं कभी परेशान नहीं करते हैं ओ अभी देख नहीं हाँ क्या कर रही है? रहमा? क्या कर रही होगी? मैं भी आया? अभी ना बेटी, तुम जाकर बैटाओ, मामा भी बना लूगी क्या हो मामजी है? देखने बेटा, जिरा समझा आई से आप क्या समझती मुझे खाना बनाना नहीं आता? बाबुजी जब थे, सारे घर का खाना में अके लिए ही बनाया करती थी ना ओकर थोड़ी था हमारी आउची तो कुछ कहता है क्यों नहीं उसको? मैं क्या कहूं मामजी, इससे वितना कह सकता हूँ क्या आप दोनों छोड़ दीजा, मैं बन देता हूँ आप जूटे पेंके रसवी में आगे, ओ, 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 बगता है क्या आप भी मेरी मामजी की तरफ ब्रामण है जएया आप अंदर जाके बैठिये न देखा मामजी, इसे कहते हैं आग लेने आई थी और चोका संबाल बैठी क्यों काही क्यों, मेरी तरफ से पूरा घर समाल ले कहिए दिवां जी, कोई ख़वर राय साब की जी वो, क्या बात है, आप परिशान दर आ रहे हैं मास्टर जी, आप जो कर रहे हैं वो अच्छा नहीं कर रहे हैं क्या? यही जो हर रोज बच्चों को बाहर ले जाते हैं तो क्या हुआ, बच्चे हर रोज खाते भी हैं, सोते भी हैं और पड़ते भी हैं अगर हर रोज खेलने या घुमने चले गए तो इसमें क्या हर जाए? आप जानते हैं, राय साब वापस आ जाएंगे तो उन्हें क्या जवाब देंगे? अच्छा दिवान जी, एक बाद बताईगे, क्या इससे पहले आपने इन बच्चों को कभी इतना खुछ देखा है? नहीं देखाना, अगर आप मेरी जगह होते तो जानते हैं, कि ये बच्चे इससे पहले कभी इतनी महनत से नहीं पड़े होंगे, उस दिन जो आपने किता आपको वही लगता है, वही मैसुस होता है आपको, मैं बच्चों के लिए नहीं, राय साप के लिए पूछ रहा हूंगे, जिवान जी, मुझे इस घर में बच्चों के लिए रखा गया है, राय साप के लिए नहीं, सर, आज आप खाने पर रेट हो जाएंगे, हम कैसे मुह नहीं दो या! शेमकी बच्ची! अविटे मिनल बाकी है! हम दो मिनुट में मुह दो कराते हैं! जब रात बहुत हो गई, तो नाईया और वो चुना करने वाला, दोनों लंगडे भूत के घर में खुशकर बैड़ कहें! जब लंगड़ा भूत वापस आया, तो उसने देखा, दर्वाजा बंद है! बाहर से बोला! अंबल कौन थै? आयी समझ गया कि वो लंगड़ा भूत है! बाहर कौन है, मैं लंगड़ा भूत! मैं लंगड़ा भूत? मैं भूत हूं मैं तुच को खा जाओंगा! मैं यम दूध हूं, तुचको खांगा! बहुत बोला तो नाई ने क्या किया अपना उस्ता निकाल कर बाहर पहंग दिया और बोला देख मेरा नाखुन देख ले भूत ने सोचा जिसका नाखुन इतना बड़ा है वो खुद कितना बड़ा भूत होगा जब बहर से कोई जवाब नहीं आया तो नाई ने अपना चुना करने वाला रसा बार पहंग दिया और गुला देख मेरा बाल देख ले भूत हैरान हो गया फिर भी जब कोई जवाब नहीं मिला तो नाई ने का भूत तु यहां से भाग जा वरना मैं तुछ पर थुख से एक ओर कानी सुनाना है एक आनि और सुने है बूत की नहीं सर पह हां वहां बहलों को मालम तो हो गा के तांसे लिवे इक दिन अकबर के दरबार में एक और गानेवाला आ गया मैजू बहजू बावरा उसने कहा मैं तानसेन से मुकाबला करूँगा पस फिर क्या सारे दरबारी जमा हो गए और एक बाग में जो शंगे मरमर के तख लगा दिये एक पे तानसेन बैठ गया और एक पे बहजू अब तंसेन ने गाहना शुरु किया, तंसेन के गाते गाते, जितने परिंदे चरिंदे थे वहायों के, सब इकठा हुए। और तंसेन ने क्या किया, अपनी जेव से सोने की जंजीरे निकाली, और एक हरन की पहना दी। जैसे गाना खतम हुआ, सब हरन भाग गये। पर तांसन में का वेजे अब सिर्व इस थे वापस बढ़े पराने जीजे weपices. जैसे जाना उरूर किया जो दो फीजु दृइड के जिते लिख शोने की जंजीरेस कुए से पहल है. अब पहचे जाना सम दूरा पनाया लगा में किन दृव completely a डानाना है. यहां तक कि बैजु उसमें फसने लगा, उसे फसते देखकर सारे दरवारी चिला उठे, उनकी चिलाने के आवाज सुनकर बैजु का जय ध्यान तूड़ किया, बैजु ने गाना बंद करते, जैसे गाना बंद किया, उस अंके मरमर फिर जुड़ किया, और बैजु मेही फसा बैजु ने तांसें से का, कि आप तुम काना गा कर मुझे यहां से निकालो, तांसें गपरा गया, बोला, अरे, यह सब तो सो गए, फिर बैजु को निकाला तांसें ने, फिर, फिर बाकी कानी का सुनाओगा, राद बात होगी, आप इस वजाईए, सुनिये, जी, आप में कुछ कहा, जी हां, आप मुझे आप कहके क्यूं बुलाते हैं, उस दिन गुस्से से कह दिया था, इसलिए, चांकि यहां, आप कहकर बुलाना बुरी बात थोड़ी है, आप मुझे आप मत कहिए बस, तो फिर मैं आपको क्या कू कहा न, आप मत कहिए, ठीक, आइंद में आपको, तुम कहकर बनाओंगा, गुट नाइट, गुट नाइट, गुट नाइट नाइट, आइट, नाइट, आइट biết बस्ट नाइट? आपा, बस्ते लिसे नाइट, नाइट नाइट इसा यहां, आइट demost यहां आइट साका त limits काने आइट, बस्तित हुट नाइट से का भजाको, तो भाहां. प् fix boiledDD को, आइट। ये लंगणा भूच सुबह सुबह या क्या करवा है? आपका हात कैसा है? हातो ठीक है वेटा, क्यों? दीजी ने पालीश भीजा है, काय मालीश कलो जो वेटा, दीजी को हमाले तरस तेंक्यू के दरब ताथ इतनी जोर जोर से हसरा कहीं तंखा कर गई तो आपने भी कमाल का जादू किया, मास्तर जी सारे गर्गन नक्षाई बदल दिया अब तो बच्चे पढ़ते भी है, खेलते भी है, हस्ते भी है किसी को जंगल में जाने के जरूती नहीं पढ़ती लेकिन जब राय साभ आएंगे तब क्या होगा? तब क्या होगा? पर एक बात है, मास्तर जी हुजूर साभ बुरे आदमी नहीं है, कलक बहुत है वह फाज छोड़ दी, प्राजदारी नहीं छोड़ी निलेश के घर छोड़ने से पहले भी क्यादाय साभ ऐसे ही थे? नहीं, कलक तो ऐसे ही थे, पर तब तो हसी मजाग भी कर लिया करते थे बस वही, वही दुख दिल को लगा लिया राय साभ ने हमने तो कोई बीस बरस से हुजूर साभ की हसी नहीं सुनी, मास्तर जी नारायन भगवान ने चाहा तो इस बार उने हस्ता भी देखुगे हाँ, मास्तर जी, एक बार हमारे हुजूर साभ को खुश कर दो, उनकी हसी वापस लोटा दो, जो मांगोगे मैं हमारी इतनी हैसित का मस्तर जी, फिर भी अगर जिंदगी मांगोगे तो वो भी मस्तर जी वेरी गोड अभी आप लोग सफेद वाली गोटिया लेंगे और आप लोग कारी वाली लेंगे, ठीक? नहीं, हम तो लाल वाली कोई लेंगे आप लाल वाली नहीं लेंगे, आप काली वाली लेंगे, चलो खेलो चलो अरे, यह क्या? भाईवानी करते हो? हाँ? भाईवानी नहीं कर नहीं आच्छा आप देखते हों क्यून कुन लेता है लाईद स्ट्राइक इश आवाज अर्वाज आच्छा आच्छा वितम लग खेलो में चलता हूं घंटे बाद अपने कमरे में जागे आराम करना और देखो, गेम में कोई बेमानी नहीं करेगा संच्छा नहीं करोगे? वेरी गॉड आप दो आपके लुड़ आपके लुड़ कर दो करेखो प्रामी श्मष्छ श्मष्ण श्मष्छ शीए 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 लगज भोई और टे जड़ दो सो ड़ंगा है लगए दो रख। आज रख। ये लगफ क्यों रए इड़ाओ रहर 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 रह्र रहर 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 मनस्ट राम चाह में? कीड़ा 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 क्या इधर बैठा हुआ था यहां तो कुछ भी नहीं है अभी था आदे घंटे से परिशान कर रहा था कौन कीड़ा सच था काला देखो देखो अरे मा, तुम पंग लिया सच भी बात पंग लिया चलो जी कीड़े जी महाराच ऐसा लग रहा है जैसे किसी शेर से बीचा छुड़ा रही थी पंड़ जी आप आईए रवी कहा है मास्तर जी बच्चों को पना रहे है कमरे में पांच मिनट के अंदर आते होंगे आप बैटो माप करना पंड़े जी मैं जड़ा काम खतम कर लो कर लो कर लो राय साब का पार है चार पांच रोज में आजामेंगे डिवान जी को चिट्थी आई है उसमें लिख़ा है पच्चीज को आमेंगे पच्चीज आज रही 15 अब्सक्राइब जी तो रही दस रोज बाकी है अजी दस रोज तो इसी अपटे में गजर जानेगे समय जा जाते कोई भकत लगा है क्या मस्ते मामा जी नमस्ते नमस्ते क्या हाद जी तरहा बेता, जी तरहा है, किलास सतम हो गई? मामची, आदे गंदे बादे कैलास अजी किलास होती है जा अपनी कमर में जा कईये मामची, कैसे अना हुआ? तुमारी एक चिठ आई थी किसके चिट्ट्री है, अमित के, क्या लेकर, मेरे नौकरी तो बन गई मामा जी, दो दिन के अंदर अंदर डूटी जॉइन करने होगी, कहां, बहुत अच्छी कमपनी है, और नौकरी भी बहुत अच्छी है, आने से पहले इंटर्व्यू देकर आये था, एक मिस्टर दिक्ष अठारा दरेको, अठारा, मतलब दो दिन बाद, जी हम, इतनी जल्दी कैसे जाओगे, और यहां क्या होगा, हाँ, वो मुश्किल है क्योंके, क्योंके राई साब यहां नहीं है, और बच्चे, उनका क्या होगा, लेकिन मामा जी, यह नोकरी आहां से चले गई, तो भी अच साब क्या आने से पहले कोई फैचला नहीं करना काई, अच्छा तो मैं चलता हूँ, जरा गणी साब क्या भी जाना है, आना किसी रोद घर पर, रमा को भी साथ ले आना, तेरी मामी पूछ रही थी, बितिना बिताई रहना, बिरहा कि जाई रहना क्या हुआ, गावना, चिप क्यों हो गई, क्यों, आपके सामने नहीं गा सकती, वो क्यों, मैं कोई ऐसा बेसूर भी तो नहीं हूँ कि अच्छे गाने की दाद ना दे सको, इसलिए नहीं, मैं खुद बहुत बेसूरी हूँ, मगर सुनकर पर ऐसा नहीं लगा, किस उस्ताद बाबुजी, देखें आप क्या गा रही थी, ये बाबुजी की कौपी है, ये माजी, ये बाबुजी का आखरी गीत था, जो नहीं मुझे सिखा है, उस वक्त माजी भी नहीं थी, उनको गुजरे तीन-चार साल हूचुके थे, और बाबुजी भी बहुत बेमार रहते थे, भी तीना भी चाई रेना, बिरहां की चाई रेना, भी तीना भी चाई रेना, बिरहा के चाए रेना भीगी होई अखी नोने लाख पुझाए रेना भीतिना बिताए रेना बिरहा के चाए रेना भीगी होई अखी नोने लाख पुझाए रेना भीतिना बिताए रेना बिती होई पतियां कोई दहराए गूले होई लाणा कोई तो बुलाएं है, बिती होई वर्तियां, कोई तो हराएं है, भूले हुए लामों से, कोई तो बुलाएं है, चौन कोई, कोई, ओ चांद की बिंदी वाली, बिंदी वाली रतियां, जागी हुई अखियों में, रात नाई रहना, बिती ना बिताई रहना, बिरहा की जाई रहना, बिगी हुई अखियों में, लाख बुजाई रहना, बिती ना बिताई रहना, युग आते हैं पर युग जाएं चोटी चोटी यादों के पल नहीं जाएं युग आते हैं और युग जाएं पल नहीं जाएं जूट से काली लागे, लागे काली रतिया रूठी हुई अखियों ने लाख मनाई रहना बितिला बिताए रहना बिरहा की जाए रहना भीगी हुई अखियों ने लाख मुझाए रहना बितिला बिताए रहना बिरहा की जाए रहना बितिला बिताए रहना बाबुजी बाट टकलीफ हो रहे है डॉक्र चाचा रहना पुछे बाबुजी, सतरे साल हुए आपका घर छोड़े, या यूंकमा, अपना घर बसा है। जैसा आपने कहा था, अब तक वैसे ही जिया, अपनी तरह, लेकिनार जिस मौताजी पर मजबूर हो गया हूं, अपने लिए नहीं, अपने छोटे छोटे पाँच पर चुप लिए, उन्हें समाज लीजीए। एसे पोस करे देना, कहा गुम रहे थे बारिश ना, बारिश तो बंद होगे बाबुजी, मेरा टिकेट के बैस है। कहा जा रहा है? यह चुट्टी डलने, बाबुजी ने दिये हैं। अभी देना, मुझे दे रहे हरे हैं। अजे, अजू! अजू! कल रात तुम्हेर तुमेट कैसी रही, इलाज भी तो तुम ठीक सने लेका। बाबुजी! आपने दादाजी को चुट्टी लिखिये हैं। हाँ, हाँ, बैटे, लिखा है तुझ आकर ले जाए। क्यों? वो, तु मेथी का साग बहुत अच्छा बनाती हैं। उने भी बहुत पसंद है। खुब खिलाते रहना ह। मजाद मत करो बाबुजी, ठीक ठीक बताओ। तेरा मिजास भी बिलकुल तेरे दादाजी की तरह है। तु ही ठीक रहेगी। सच बताई क्या लिखा अपने। पैसे मंगाए उनसे। नहीं, पैटे। तेरे बाबुजी ऐसा कभी नहीं करेंगे। मरते मरते भी वह। तु चिठी क्यों लिखी। याद है, माने एक बर कहा था तो आपने कितना डांटा था उन्हे। जा बेटे। डॉक्तर चाहते के लिए चाहे लिया। मदन माँ वो गुलियें क्या खत्म होगी। सांस खत्म होगी। भाया, ऐसे कैसे इलाज होगा। कितनी बार क्या जोगा हूँ कि तुम्हे फॉरण हॉस्पिटल दाखिल होना चाहिए। चांदता हूँ। इसलिए तो आज बाबुजी को चिठी लिग दे। औरना बच्चों को कहां छोग। यह देखो दिल में दस बार खुन तुगता भावजी भावजी उसी दिन हम बाबुजी को हॉस्पिटल लेके लेकिन देर बहुत हो चुकी थी। कुछी दिनों में अंच सामने नज़र आने लगा। वो दादा जी को रोज पूछते थे। वह है। उनकी कोई चिठी। मगर मैं जानती हूँ दादा जी जान बूचकर नहीं है। अपनी जिद अपने गुरूर के लिए। और जब सब कुछ खत्म हो गया। तब हमें लेने आए। अगर बाबुजी ने मुझे आखरवयक कसम ने दिलाई होती तो मैं कभी नहीं आती हूँ। रमा, मैं किसी को दोश नहीं दे रहा हूँ। लेकिन सच कहूँ। राइसाब को समझने में सब ने भूल की है। तुमने भी। और तुमारे बाबुजी ने भी। तुम समझती हो, राइसाब ने जान बुचकर अपनी बेटी की ख़बर ने ली। हालांके 17 साल उन्होंने उनकी चिठी का इंतजार किया। अगर उन्होंने एक बार भी लिखा होता, तो राइसाब उन्हें खुद जाकर लिया आते है। आपको क्या मालू, किसने का हबसे। खुद राइसाब ने तो फिर उन्होंने क्यों ही मना लिया बाबुजी को। कहां जाकर मनाते हैं, कहां लिखते हैं उन्हें, तुम्हारे बाबुजी ने तो कोई ख़पर नहीं थी उन्हें जब चिठी लिखी थी तब, तब क्यों नहीं आए देखो रमा, तुमने खुदी सोचकर उसका फैसला भी कर लिया क्या तुमने कभी राय साब से पूछा, कि वो क्यों नहीं आए मैं क्यों पूछते तो वो क्यों बताते, उनकी जवाब देए अपने बेटे से थी, तुमसे नहीं सुनो, मैं बताता हूँ, जब तुम्हारे बाबुजी की चिठी यहां आई, उस वक्त राय साब यहां नहीं थे, बाहर गए हुए थे करीब महीने बर के बाद वो चिठी उन्हें मिली, और वो चिठी मिलते ही, वो यहां एक मिनिट नहीं रोके, उसी तरह अपने बेटे से मिले चले गए आपको कैसे मालो, फिर वही, क्या तुम्हें याद नहीं, वो दो दिन तक तुम्हारे साथ ही रहे, तुम्हें मनाते रहे यहां आने के लिए, दो दिन तक उन्हीं कपड़ों में उड़ते बैड़ते सोते रहे, उनके बास बदनने के लिए भी कपड़े नहीं थे, उनकी वह हलत भुल गी तुम। उस वक्त कौन सी ऐसी गरस थी। कौन सा ऐसा गरूर था जिसके लिए पांच पांच साथ साथ साल के बच्चों के आगे गड़ गड़ाते रहे। हाथ जोड़ते रहे। नारान! यह कौन लाया है? मास्तर जी. किसलिए? बच्चे खेला करें. रवी कहा है? वो तो चले गए? मास्तर जी तो सहर चले गए, कह रहे हैं तो शेर आप, दिवान जी कहा है, बाहर गए हुजूर, बलाओ उने, जी बलाता हूँ, फेरो, यह तस्वीर यहां किसने लगाई, बच्चों ने, कहा है बच्चे, स्कूल में, जहां वो पढ़ा करें हुजूर, ग्लास में, जी, मां क्या कर रहे, पढ़ रहे हुजूर, पढ़ रहे, जी, रोज एक बज़े तक पढ़ा करें हुजूर साब, पढ़ा कौन दहा है, ड्रमा दिदी, जी, चारे, जी, जी. बादादा जी नमस्ते दादा जी नमस्ते दादा जी कहा है दादा जी जो पर दो फिए लोगे लोगे मेंगे चीते दुरुटे वो अजी आगी? नहीं, बेटी, अब वो अपने घर रहेंगी तुम बैटो, बढ़ाओ वो अजी आगी द्यादा जी, ये लीजिए, मेठी का साथ मैने बनाय आपको बहुत पसंद है आपको बहुत पसंद है, बाबु जी ने कहा था, तो मैं नीलू ने बताया था तो मुझे याद किया करता था बहुत याद किया करते थे, अक्सर आपकी बातें बताया करते थे क्या बताया करता था यही जिना बहुत पथर दिल हूँ, मैंने बहुत सुलम के लिए उस्तर नहीं दादा जी, वो तो कहा करते थे मेरे बाबुजी के जैसा उसूलों का पका और दूसरा नहीं दिखा जिन्देगे में कौन है? अंदर आप गूदनाइट दादाजी डूदनाइट दादा जी गूदनाइट दादाजी अरे, दर्वाजय में क्योंख़़े जूँ आँ अंदर आप शन्जूअ, ये ये गूदनाइट बोलना तुम्हें किसने सिखाया? मास्थेची ने माताची ने, आप, हमारे पास रहो क्या? मैं भी रहोंगी दादाजे, मैं भी रहोंगी आपको पादे आप दोनों यह रहो दादाजी आपको कानी आची? कौनसी कानी? मोई जो लंगने भूद की नहीं हमें आची सुनाओ एक तार लंगने भूद की बढ़ उसको पर थूप दिये मुझे तो बड़ा आव बैटी आव आज आओन यह कहानिया इना कौन चिखाया करता था रभी? जी रभी कुछ कह कर गया था? जी कह रहे थे शेहर में अच्छी नौकरी मिल कही है जाना जरूरी मैं बहुत शुकर गुजार हूं रभी का उसने मेरे बच्चों से मेरा पलीचे करा दिया लेकिन एक बात उसकी अच्छी नहीं लगी बिना बताय मेरे गार हादरी में जो चला गया अच्छा नहीं किया उसने दादा जी नाराज है तो सिर्फ इस बात पर कि आप उनसे मिले बगर क्यों चले गए वरना बहुत खुश हैं उन्हें हस्ता देखकर बहुत अच्छा लगता है आप हैरान होंगे सुनकर मीत आचकल दादा जी के पास होती है संजू मेरे साथ रहता है अजय और विजय दोनों होस्टल चले गया है उस दिन जब होस्टल के लिए जा रहे थे तो दादा जी का गला भर गया कहने लगे अभी तो जी बर कर रहा भी नहीं इन बच्चों के साथ आपका नाम लेकर बोले वह होता तो कुछ महने और यहां पढ़ा देता लेकिन आपको तो बहुत काम होगा Brand Sanju से मिलने की फुरसत भी कहा होगी Sanju और बाकी सब आपको बहुत याद करते है Sanju और बाकी Sanju और बाकी.. Sanju और बाकी सब भी पहुँत याद करते है पचास बार तुँ यह पढ़ चुका और पचास बार मैं यह सुनु चुका हूँ लेकिन बाकी सब कर नाम क्यों नहीं लेता कॉन है राहि Caesar औरब Owra Ajay Wijaj और नरायज Current Andre और 10 साला रंघ का नाम क्यों हलेता क्या पदिवता स्तुर्यों के दरह श्रमा रहेत। तुम्हारी कमी मैसस होगी जेपु साला और कैसे कहता है दिल पर हाथ रखकर ड्रामा करता जैसे फिल्मों में करते हैं अच्छा आते हुवे रहा ने कुछ कहा था तुझा नहीं जब आ रहा था तो संजु और बाकी सब भार तक छोड़ने आया थे जाने को तो मेरा जी भी नहीं चाहता दिवान ची लेकिन क्या करूं नौकरी ऐसी है के छोड़ना भी नहीं चाहता राय साब आजाए तो आप उनसे मेरी तरफ से माफी मांगने चीगा समझा दीजीगा उन्ने तो मैं चलूँ अजय जो कुछ मैंने बता वह सब याद रखोगे ना यस सर रिजय यस सर मुन्नी आपका बेर मोबाप है सर आपके शादी में आएंगे बेटा पलाओगी ना आपका उचा अजय सर हमेज़ जयना है बेटा काम है फिर कोप आएंगो सर आएंगे सजयो जल्दी आएंगे आपकी दीदिक आएंगे वो अपने कमरे में रूर रही है रूर में रही है आप कभी नहीं आएंगे, तादर जी से मिलने, आउंगा रमा, तुमसे मिलने भी आउंगा, रमा, मैं चलूँ, कर दोते में बाली आप से मिलने, बाली से मिलने ओुमसे मिलने, रमा. प्रभी, मेरा ख्याला तुझे जाके मिलना चाहिए और अगर हो सके, तो एक बार रमा से बाप भी कर ले में चाहिए क्या, देख रमा तुझे चाहते हुए भी, खुद राई साब से बात नहीं कर सकती तुग्या समझता, आमेद, मैं बात कर सकता हूँ अगर तुम रमा की फीलिंग्स यकीनी तौर पर जानते हो, तो फिर कह सकते हो खुद नहीं कह सकता, तो मामा जी से तो बात करवा सकता है उस बिचारी रमा के लिए तो और कोई तरीका ही नहीं, उसके माबाप तो है ही नहीं, कहीगी किस से तो कम से कम जाके मिल तो सही, हो सकता है राई साब खुदी बात समझ जाए चलो, मुझा करो, शाबाज, बस अब आंकों को हाथ नहीं लगाना, यह लो, चश्मा पहनो, शेरू, बच्चों को अंदर ले जाओ, जाओ पिटा गर्मी बहुत है, जाओ नमस्ते राय साब नमस्ते आप क्यों आये हो, किसने बुलाया तुम्हें, बुलाया, बुलाया तो किसी ने नहीं, मिलने चलाया, किस से मिलने आये हो, जी, रमा से, बच्चों से, जी, सभी से मिलने चलाया, हम से मिलने तो नहीं आये, हमारी अगर पढ़वा होती तो इस तरह हमारी गैरहादरी में भ आपकी गहर हजर में जाना पड़ा, लेकिन मुझे आप जानते हैं, फिर आपने जो काम मुझे सौंपा था, उसे पूरा करके गया, किस ने कहा तुम्हारा काम पूरा हो गया है, अभी तो तुमने सिरफ बच्चों को ठीक किया है, और बाकी, बाकी, बाकी कौन, हम, हमें कौन सीधा कर दिया है, मैं बहुत खुश हूँ, और तुम्हारा बहुत शुकर गुजार हूँ, कि तुमने हमें अपने बच्चों से मिला दिया, वरना बाकी उमर भी इसी तरह कुड़ते कुड़ते गुजर जाती, और बच्चे सिरफ यही जान पाते, कि उनका दादा बहुत जालिम है, नहीं राय साब, मुठ्धी बंद करने से कहीं, खुश्बू कैद होती है, आपके अंदर इतना प्यार भरा हुआ था, कि कहीं न कहीं से उसकी में बच्चों तक पहुची जाती है, कैसे हैं संजू और बाकी सब, अज अब जो होस्टल से चिठ्धी तो लिखते ह होंगे, चिठ्धी तो उनकी हर अफते, लेकिन तुम्हें कैसे मालूम के वो होस्टल चले गए है, मैं वो रवाने चिठ्धी लिखी थी, मैं कहकर गया था, क्या आपके आने के बाद मुझे खवर कर दे, कि मैं अपने काम में कहां तक कामें आप रहा, हालां कि चिठ्धी आपको लिखनी चाहिए थी, मुझे मुझे मुबारक बात देने के लिए हर्गिस नहीं, चिठ्धी तुम्हें लिखनी चाहिए थी क्योंके, खैर छोड़े इस बात को, इसी जित के लिए पहले एक बेटे से हारा हूँ, तो बारा ऐसी भूल नहीं करना चाहता हूँ, तु सुखी रहेगी अगर उस खर चली गई तुम्हें, रमा जानती है, नहीं, रभी, मैं अपने अंदर कहीं तूट चुका हूँ, कमजोर हो गया हूँ, पता नहीं क्यों, अपनी चोटी सी बेटी से कहते हुए डर लगता है, कहीं उसने ना कह दी तो मैं, मैं से नहीं हालां कि कोई वजय नहीं, कोई कारण नहीं इस डर का, रभी, अपने बेटे की शादी मैं अपनी मर्दी से ना कर सका, लेकिन अपनी इस बेटी की शादी अपनी तरह करने की बड़ी हसनत है, शायद अपने पुराने पापों को धोना चाहता हूँ, चलो रभी, दिवान ख हो गई है, संजी और मिता का है, अपने कमरे में होंगे, जाओ उन से मिल लो, तुम्हें मिलकर वो बहुत खुश होंगे, बहुत याद करते हैं तुम्हे, अपने बेटे की शादी मैं अपनी मर्दी से ना कर सका, लेकिन अपनी इस बेटी की शादी अपनी तरह करने की बड़ी हस्रत है, शायद अपने पुराने पापों को दोना चाहता हूँ, पिटा, तुम्हें जरूर कोई याद कर रहा है, अभी तुम्हें चीका रही है, कौन याद कर रहा है दिदी? तुम्हें मास्टर जी याद कर रहा है, तीन बार क्यों याद कर रहा है? अरे बभवा, प्यार करते हैं तुम्हें मास्टर जी तुम्हें याद कर रहा है दीदी, तुमको भी तुम्हें मास्टर जी प्यार करते है नहीं, दीदी को कहां चीका ही है अभी तुम्हें मास्टर जी को चीका रहा है मुशापिर हुँ यारो ना घर है ना किकाना दिनने हाथ थाम कर इधर बिठा लिया रात ने इशारे से उधर बुला लिया खुब से शाम से मेरा दोस्ताना मुशापिर हुँ यारो ना घर है ना ठिकाना मुझे चलते जाना है बस चलते जाना क्या हुआ चाहां की तैयारी कर रहा है शहर की मामजी आज दोपैर की गाड़े से निकल जाओंगा ऐसी भी क्या जल्दी आभी तो आया है दो एक रोज और रुक जा नहीं मामजी मैं हम इसे कहकर आया था बात क्या है ऐसा उख़ा ख़़ा क्यों लग रहा है जी कुछ नहीं राइसाब मिलेते है जी हाँ रमा मिली थी कैसी है रमा अच्छी है कहा जा रही है रवी कहा है रवी कहा है रवी रमा किदर आओ मेरे पास आओ और परीबाद अच्छा नहीं अच्छा नहीं लगा तुमारे इस तरह आना और इस तरह चले जाना लगता अब जाईया चूने आये थे तुम ठेरो मैं देखता हूँ चलो सीटी बाज़ी चड़ जाओ अब ख्याल रखना अच्छी उठी उठी भेजना पंदर जी पंदर जी रवी कहा है? रवी चला गया? मैं पूछता हूँ रवी क्या? पुम पूप्स आफ रवी को पूप्स रवी को चला अहुँ रवी का सब्सक्षण रवी का लवी कि नवी क्या रवी क्या प्रूपट पंड़ जी बुज़ोरुगी इसी में है कि अब हम लोग यहां से चलें हम जी जाल बगलमान आपेंग से चलें आपेंग से चलेंग जी बुज़ोरुगी इसी में हम लोग यहां से चलेंग से चलेंग जी इस चलेंग काया है झाल झाल